Hello friends, Vodafone Idea से रिलेटेड एक बहुत बड़ा और इंपॉर्टेंट अपडेट इस वीडियो में हम कवर करेंगे फ्रेंड्स आप लोगों के लिए क्विकली। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स तो प्लीज़ कर दीजिए, जिसके लिए आपको सिर्फ एक सेकंड लगेगा सब्सक्राइब बटन हिट करने में और बेल आइकन दबाने में, लेकिन आपको सारे ट्रेंडिंग शेयर्स के बारे में लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल के थ्रू मिलती रहेगी। तो जो अपडेट है फ्रेंड्स क्विकली स्टार्ट करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जैसे कि मैंने बोला था, ये एंटायर वीक जो है हमें Vodafone Idea का स्टॉक जो है स्टेबल प्राइस रेंज में ही चलता हुआ नजर आया है। मैंने आप लोगों को बोला है कि अदानी की एंट्री 5G technology में होने के बाद जो है काफ़ी स्ट्रेस जो है टेलीकॉम कंपनीज में आ चुका है और उसके बावजूद भी और एक स्ट्रेस लाने वाली जो है बात है 5G technology जब आएगी मार्केट में तो टेलीकॉम कंपनीज के लिए वो क्या है मैं इस अपडेट के बाद बताता हूँ। तो सबसे पहला अपडेट जो है friend, DoT to soon okay equity conversion of Vodafone Idea. अगर आप लोगों ने मेरे प्रीवियस वीडियो देखे होंगे और अगर आपके पास जो Vodafone Idea का शेयर है तो आपको ये डेफिनेटली पता होगा कि जो मोरेटोरियम जो ऑफर किया गया था टेलीकॉम कंपनीज के लिए, उनमें से डॉट के तहत जो है Vodafone Idea ने चूज़ किया था कि वो इक्विटी कन्वर्जन करेंगे जो भी एजीआर ड्यूज़ और वो पेंडिंग थे लगभग 16,000 करोड़ के गवर्नमेंट को। तो गवर्नमेंट ने बहुत सारे ऑप्शन दिए उनको, हाफ पे करने का, हाफ इक्विटी कन्वर्ट करके देने का, वो सारी चीज़ें जो है यहाँ पे एक्सप्लेन की गई है और ये जो कन्वर्जन है वो जल्दी होने वाला है, ऐसा यहाँ पे इस रिपोर्ट में बोला जा रहा है। देखिए आप, New Delhi the government took a step closer to converting interest dues of Vodafone Idea into equity, with the finance ministry informing the telecom department that it could proceed with the transaction. तो ये इस ट्रांजैक्शन के लिए प्रोसीड कर सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट है क्योंकि इसके चलते जो है जो मोरेटोरियम ड्यूज पेंडिंग थे Vodafone Idea के ऊपर वो अभी जो है ख़त्म हो जाएंगे और चार साल का टाइम अच्छा खासा मिलेगा Vodafone Idea को ग्रो करने के लिए। लेकिन वहीं पे दूसरा भी इंपॉर्टेंट अपडेट है, 5G technology जब आएगी तो डेफिनेटली वोडाफोन को फंड्स भी लगेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो promoters Vodafone group and Aditya Birla group pumped 4500 crore in this year. तो साढ़े चार हज़ार करोड़ ये दोनों प्रमोटर ग्रुप इन्फ्यूज करेंगे। उसके बावजूद the promoter equity infusion could make it easier for company to raise additional capital of 20,000 crore in debt and equity from external investor which has been though uh, challenged so far. तो जो एक्सटर्नल इन्वेस्टर है वो अभी तक Vodafone Idea को मिल नहीं पाए हैं, because you know कि जिस तरीके का टेलीकॉम सेक्टर में अभी मार्केट इंडिया का जो है काफ़ी एग्रेसिवली चेंज हो रहा है, जैसे अदानी के आने बाद काफ़ी ज़्यादा इक्वेशन चेंज हो जाएंगे और उसके बाद भी बहुत सारे ऐसे अपडेट है, जैसे मैंने बोला मैं एक अपडेट और एक शेयर करूंगा, तो ये वो अपडेट था फ्रेंड्स। यहाँ पे आप देखिए, direct allocation of 5G airways to tech companies will hit us telcos. तो यहाँ पे ये कंसर्न सिर्फ Vodafone Idea नहीं रेस कर रहा है फ्रेंड्स। यहाँ पे आप देखिए Reliance Jio, Bharti Airtel and Vodafone Idea तीनों का कहना है कि अगर टेक कंपनीज को जो है डायरेक्टली फाइव जी एयरवेज जो है वो अगर ऑफर की गई तो वो टेलको कंपनीज के लिए इतना अच्छा नहीं होगा। जहाँ पे आप देख सकते हो कि for captive networks will kill the five G business case of operators and facilitate backdoor entry to technology companies. तो टेक्नोलॉजी कंपनीज को कोई और ऑपरेटर से भी जो है ये सर्विसेज मिल सकती है, यही यहाँ पे जो है बोला जा रहा है इन कंपनीज की तरफ से। लेकिन अगर डायरेक्ट एलोकेशन का डिसीजन ले लिया है टेक कंपनीज के लिए गवर्नमेंट की तरफ से, तो डेफिनेटली उसको ये कंपनी जो अपोज कर रही है वो रोक नहीं सकते हैं। तो अदानी के बाद ये दूसरा बड़ा अपडेट है टेलीकॉम कंपनीज का स्ट्रेस इंक्रीज करने वाला। तो फ्रेंड्स 26 जुलाई को जो है बिडिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। जो टेलीकॉम कंपनीज के 5G network की बात चल रही है वहाँ पे स्पेक्ट्रम की जो है बिडिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी। उससे पहले बहुत से इंपॉर्टेंट अपडेट्स आएंगे कि कितना इन्फ्यूजन जो है, कितना पैसा जियो लगाने वाला है, कितना पैसा एयरटेल लगाएगा, कितना पैसा अडानी ग्रुप लगाएगा और कितना पैसा Vodafone Idea लगाएगा। इसके ऊपर बहुत कुछ निर्भर करता है इन शेयरों का फ्यूचर कैसा हो सकता है। तो वो सारे टाइम टू टाइम अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.